हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे क्लास सेवेंथ की worksheet नंबर टेन, जो कि 23 Aug 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है Mathematics. यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। जो टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं वो है multiplication and division of fraction, यानी फ्रैक्शन नंबर का मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन कैसे करना है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन इज़ रिपीटेड एडिशन, यानी किसी नंबर को अगर हम कई बार ऐड करते हैं तो उसको सिंपली हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लो three plus three plus three plus three, three को हमने कितनी बार ऐड किया? फोर बार। आंसर कितना आएगा? ट्वेल्व। तो इसको सिंपल हम ऐसा भी कर सकते हैं, थ्री इंटू में फोर, यानी थ्री को हमें जितनी बार ऐड करना है उसी नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो भी आंसर सेम ही आएगा। ठीक है। <clears throat> तो अब हम देखते हैं multiplication of a fraction by whole. ये फ्रैक्शन है और ये होल नंबर है, इसका मल्टीप्लिकेशन करना है। तो वन बाय फाइव इंटू में होल नंबर को भी हम फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं। नेक्स्ट इसको हम कट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा फोर, क्योंकि फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है। नेक्स्ट है fraction as an operator of. अगर कहीं पे ऑफ लगा है तो ऑफ को हटा के मल्टीप्लिकेशन लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्या हुआ है, वन बाई टू, ऑफ की जगह मल्टीप्लिकेशन लगाया इंटू में टेन। अब टू से इसको डिवाइड करेंगे, मतलब फाइव को, टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा फाइव, क्योंकि टू फाइव ज़ा टेन होता है। नेक्स्ट है multiplication of a fraction by another fraction, यानी दो फ्रैक्शंस हैं उनको अगर आपस में मल्टीप्लाई करना है तो क्या आंसर आ जाएगा। फर्स्ट मेथड तो हमें गिवन है कि हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं कि सिंपल न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा। Then इसको हम डिवाइड कर देंगे जिस भी नंबर से ये डिवाइड हो सकता है। इसका एक दूसरा तरीका भी है सॉल्व करने का, थ्री बाय एट इंटू में फोर बाय फाइव। तो पहले ही हम ये जिन नंबर से कैंसिल आउट हो सकता है उससे कैंसिल आउट करेंगे, जैसे कि फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। अब थ्री वन जा आ जाएगा थ्री और फाइव टू जा आ जाएगा टेन। इस तरीके से थ्री बाय टेन इसका आंसर आ जाएगा। और ये ज़्यादा सिंपल मेथड होता है क्योंकि इस मेथड में पहले हमें मल्टीप्लाई करना होता है, फिर बहुत बड़े नंबर आ जाते हैं, फिर उसको डिवाइड करना थोड़ा सा टफ हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, है देखो ये नंबर्स हैं। यहाँ पे हमें बता रखा है कि product of proper fraction is less than each fraction. अगर टू डिवाइड बाय थर्टी फाइव के अगर हम अलग अलग फ्रैक्शंस लेने हैं तो one by five and two by seven, ये दो प्रॉपर फ्रैक्शंस है, तो हर एक प्रॉपर फ्रैक्शन इस टोटल प्रोडक्ट वाले नंबर से बड़ा होगा, यानी वन बाय फाइव बड़ा है टू बाय थर्टी फाइव से और टू बाय सेवन भी बड़ा है टू बाय थर्टी फाइव से। ठीक है, नेक्स्ट है product of improper fraction is more than each fraction. अब इस केस में जो हमने दो फ्रैक्शन लिए हैं वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हमेशा अपने प्रोडक्ट से बड़े, जो इनका प्रोडक्ट है वो हमेशा बड़ा होता है इन अलग अलग फ्रैक्शन से। जैसे कि एट बाय फाइव बड़ा है सिक्स बाय फाइव से और एट बाय फाइव बड़ा है फोर बाय थ्री से, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखा कि हम न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं और जो आंसर आता है फाइनली उसको भी सिंप्लीफाई करते हैं और उसको बिल्कुल सिंपलेस्ट फॉर्म में आंसर को लिखना होता है। इसके बेसिस पे हमें कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन हमें ये दे रखे हैं, उनके आंसर्स यहाँ पे हैं, जो आंसर आएगा उस पर हमें ब्लू कलर से कलर कर देना है। फर्स्ट क्वेश्चन है टू बाय सेवन इंटू में थ्री, तो थ्री डिवाइड बाय वन लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स और सेवन वन जा सेवन, आंसर आ जाएगा सिक्स बाय सेवन। यहाँ पे आप ब्लू कलर से कलर कर देंगे। नेक्स्ट, अब एटीन डिवाइड बाय वन लिखा जा सकता है और थ्री को आप कैंसिल आउट करेंगे, थ्री सिक्स जा एटीन आ जाएगा, तो सिक्स इंटू में टू आ जाएगा ट्वेल्व डिवाइड बाय वन, और डिवाइड बाय वन को हम हटा भी सकते हैं, इसको सिंपली ट्वेल्व भी लिख सकते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ट्वेल्व और इसमें आप ब्लू कलर से कलर कर देंगे, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा बाद में बताती हूँ, पहले इसको देखते हैं। वन इंटू में वन वन और टू इंटू में थ्री सिक्स, तो ये आ जाएगा one by six. Next fifteen divide by one लिख सकते हैं, अब फाइव थ्री जा फिफ्टीन आ जाएगा, तो थ्री इंटू में थ्री आ जाएगा नाइन डिवाइड बाय वन, वन को हम छोड़ भी सकते हैं, तो आंसर बचेगा नाइन, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं ये वाला क्वेश्चन, इसमें फर्स्ट नंबर तो है फाइव बाय एट इंटू में नेक्स्ट नंबर क्या है थ्री फाइव बाय सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए पहले इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करना होता है, तो आ जाएगा एटीन और इस नंबर को प्लस में हम मतलब यहाँ पे ऐड कर देंगे और डिवाइड में जो नंबर है वो वैसे का वैसे ही रहेगा, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स। अब फाइव को ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हंड्रेड एंड फिफ्टीन और इसको हम एट को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा फोर्टी एट। अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या लिख सकते हैं, forty eight divide by forty eight plus forty eight divide by forty eight. अब क्योंकि ये hundred and fifteen divide by forty eight था तो ये फोर्टी एट प्लस फोर्टी एट तो ऑलरेडी हो चुका है नाइन्टी सिक्स, अब बचा nineteen, nineteen divide by forty eight. इसको कैंसिल आउट करेंगे आ जाएगा वन, इसको कैंसिल आउट करेंगे अगेन आ जाएगा वन, तो वन प्लस में वन आ जाएगा टू और ये आ जाएगा नाइनटीन डिवाइड बाय फोर्टी एट। तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा, लास्ट वाला, ठीक है। ये तो हमने समझे मल्टीप्लिकेशन। अब हम समझेंगे डिवीजन। डिवीजन का मतलब होता है रिपीटेड सब्ट्रैक्शन, यानी किसी नंबर से लगातार आप किसी दूसरे नंबर को कंटिन्यू माइनस करते आ रहे हैं तो वहाँ पे हम डिवाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है एक three by four divide by three, तो थ्री बाई फोर इस डिवीजन की जगह हम मल्टीप्लिकेशन लगा सकते हैं और नेक्स्ट वाला जो नंबर है उसको हम रिवर्स कर देंगे। फिलहाल थ्री है तो उसको हम वन बाई थ्री करेंगे, तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा और ये बचेगा वन बाई फोर, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर हमें दो फ्रैक्शंस दे रखे हैं तो एक है थ्री बाय फाइव, अब इस डिवीजन की जगह हम लगाएंगे मल्टीप्लिकेशन, वन बाई टू की जगह आ जाएगा टू बाई वन, तो थ्री टू जा आ जाएगा सिक्स और फाइव वन जा आ जाएगा फाइव, तो सिक्स बाई फाइव आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट है, आ, देखो ये तो हमने समझ लिए, सिंपल पहले वाले नंबर को हम वैसे ही लिखेंगे सेम, और हम क्या करेंगे उसके बाद, क्योंकि यहाँ पे डिवीजन है तो यहाँ पे हम मल्टीप्लिकेशन से इसको चेंज करेंगे और इसके बाद वाला जो नंबर है उसको हम रिवर्स कर देंगे, यानी उसका रेसिप्रोकल हम लिख देंगे। तो अब हम सॉल्व करते हैं इसके दिए हुए क्वेश्चंस। यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, यहाँ पे उनके सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन पे हमें रेड कलर से कलर कर देना है। तो फर्स्ट तो है वन, डिवाइड है, डिवाइड की जगह हम मल्टीप्लाई लगाएंगे और वन बाई टू है तो इसका रेसिप्रोकल आ जाएगा टू बाई वन, तो आंसर आ जाएगा टू। तो फर्स्ट वाले में हम रेड कलर से कलर कर देंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, इसको हम बाद में करेंगे, इसको देखते हैं। टू बाय फाइव डिवाइड के जगह मल्टीप्लाई और वन बाई टू की जगह आ जाएगा टू बाई वन, मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा answer four divide by five, तो फोर बाई फाइव इस पर हम कलर कर देंगे। नेक्स्ट है ये वाला थ्री बाई सेवन, डिवाइड के जगह लगाएंगे मल्टीप्लिकेशन और यहाँ पे हम लगा देंगे सेवन बाई एट, तो सेवन से सेवन कैंसिल आ जाएगा three divided by eight. Three by eight कहाँ पे है, ये रहा थ्री डिवाइडेड बाई एट, ठीक है। नेक्स्ट है एट डिवाइडेड बाई थ्री, अब डिवीजन की जगह आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन, फाइव की जगह हम वन बाई फाइव कर देंगे तो आंसर आ जाएगा एट डिवाइडेड बाई फिफ्टीन और ये रहा इसका आंसर, ठीक है। अब हम सॉल्व करते हैं पहले इस वाले क्वेश्चन को। ये है two divide by five, division की जगह हम क्या लगाएंगे, मल्टीप्लिकेशन। पहले उस नंबर को हमें सिंप्लीफाई करना है, वन वन बाई टू, इसको सॉल्व करने के पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू, प्लस में ऊपर वाले नंबर को ऐड करेंगे और नीचे नंबर वैसे ही रहेगा तो थ्री बाई टू आ जाएगा, थ्री बाई टू। पर क्योंकि हमने डिवीजन की जगह मल्टीप्लिकेशन किया है तो इस थ्री बाई टू को हमें उल्टा करना पड़ेगा, यानी आ जाएगा टू डिवाइडेड बाई थ्री, तो टू टू जा आ जाएगा फोर और फाइव थ्री जा आ जाएगा फिफ्टीन, तो फोर बाई फिफ्टीन है यहाँ पे कहीं, ये रहा इसका आंसर, ठीक है।
नेक्स्ट अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो टू वन बाय फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, फाइव टू जा टेन प्लस में वन इलेवन डिवाइड बाय फाइव। और अगले नंबर को वन वन बाय फाइव को क्या लिख सकते हैं, फाइव वन जा फाइव प्लस में वन सिक्स डिवाइड बाय फाइव। यानी ये एक्चुअल क्वेश्चन ऐसा हुआ, eleven divide by five divided by six divide by five. तो इलेवन डिवाइड बाय फाइव इस डिवीजन की जगह हम मल्टीप्लिकेशन लिखा देंगे और इन दोनों नंबर्स को उल्टा कर देंगे। फाइव से फाइव कैंसिल, आंसर आ जाएगा इलेवन डिवाइड बाय सिक्स जो कि यहाँ पे है, ठीक है। और इसके बाद हम करेंगे लास्ट वाला क्वेश्चन जो कि है टू इंटू में one by three divided by three by five. तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, थ्री टू जा सिक्स प्लस में वन सेवन डिवाइड बाय थ्री और डिवीजन में थ्री बाय फाइव। अब इसके बाद क्या करेंगे हम, सेवन डिवाइड बाय थ्री, इस डिवीजन की जगह हम लगा देंगे मल्टीप्लिकेशन और इस नंबर को हम रिवर्स कर देंगे, आ जाएगा five divide by three. Seven five आ जाएगा थर्टी फाइव और थ्री थ्री जा जाएगा नाइन। तो यहाँ पे ये इसका करेक्ट आंसर है। तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की worksheet. आई होप ये worksheet आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you.